हाई गाईज वेल्कों बेक टो माई चानल मैं हूँ सुगम हो और मेरे चानल पर फट से एक बड़ा पस्वागत है तो आप लोगे रिक्वेस्ट पे मैं आज एक हेयर पैक लेक्या हूँ जिसने मेरे हेयर की ग्रोथ कापी अच्छी की है आप लोगों ने अभी बहुत ही जल्दी मेरे एक वीडियो देखा होगा प्याज चाहिए यह ध्यान रखिएगा वाइट वाइट वाल आपको बिल्कुल भी नहीं चाहिए इसे बहुत अच्छे से गेस लीजे अगर आप मिक्सी में ब्लेंड करना चाहिए तो मिक्सी में कर लीजे तो यहां पर मैं कद्दू कस का यूज करके इसके सारे रस को सप प्याज चाहिए तो यहां पर मैं अपने बालो के लिए एक मीडियम साइस का प्याज ले रही हूँ और उसको बहुत अच्छे से घिस रही हूँ ताकि मुझे उसका जो रस है वो मिल सके ऑ और इसको पूड़ा मैंने घिस लिया है दन इसके बाद मैं छंडी की हेल्प से इसके रस को सप्रेट करूंगी हमाप बड़वाल को खाली करके इसी में ही बड़ी वाली चंडी का यूज कर रही हूँ मेरे पास अभले另外 का इसलिए میں बड़ी चंडी का यूज़ करने हूं आप चाहें तो छोटी वाले चनी का भी यूज़ कर सकते हैं हमें रज चाहिए वो आप किसी तरह से लीज़े कपड़े से भी छान के ले सकते हैं तो यहां पर मैं इस्ट्रेनर की हैल्प से इसके रज को सप्रेट कर रही हूं इस पैक को अलोपीशय वाले भी लगा सकते हैं जिनको डेंडरफ है या फिर हेर बालों की आक वालों की साथ प्रब्लम होती है कि उनका एक जिखा से काफि कौंटिटी में बाल निकलता है तो इस पैक को बहुत अच्छी से यूज करें में या पर लगभख वन टेबल स्पू इस बात का धियान रखिएगा, यह मैं अपने बालों के लेंट के अकोर्डिंग ले रही हूँ, आपके बाल छोटे हैं उसके अकोर्डिंग, यहां पर मैं एक विटामीन E का कैपसूल यह करूँगी और इस मिक्षर को काफी अच्छे से मिक्स करूँगी, और एक खाली ताकि हमें शेक करने में बहुत एजी हो, सारी चीज़े अच्छे से मिल जाएं और लगाने में भी इसटी हो, बस यह बात धहन रखिएगा, जिनके बाल लंबे हैं, उनको डबल कॉंटिटी लेनी हैं, जिनके बाल छोटे हैं, उनको कम कॉंटिटी लेनी हैं, तो यह आपक जानने लगें, तब आप इसे एक बार अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजेगा, आई होब काईज यह वीडियो पसंद आया हो, तो भर-बर के लाइक कर दीजेगा, चैनल पसंद आया हो, तो सब्सक्राइब कर दीजेगा, तो मिलती हूँ, बहात ही चलदी एक नए वीडिय के साथ तब तक के लिए, बाबाई